मेरे प्यारे नौजवान साथियों, 15 अगस्त को लाल किले से मैंने startup India, stand up India उसके संबंध में एक प्राथमिक चर्चा की थी। उसके बाद सरकार के सभी विभागों में इस बात चल पड़ी, क्या भारत स्टार्टअप कैपिटल बन सकता है? क्या हमारे राज्यों के बीच नौजवानों के लिए एक उत्तम अवसर के रूप में नएनए स्टार्टअप, अनेकविध स्टार्टअप, नएनए इनोवेशन, चाहे मैन्युफैक्चरिंग में हो, चाहे सर्विस सेक्टर में हो, चाहे एग्रीकल्चर में हो, हर चीज़ में नयापन, नया तरीका, नई सोच। दुनिया इनोवेशन के बिना आगे बढ़ती ही नहीं है। Startup India, stand up India युवा पीढ़ी के लिए एक बहुत बड़ा अवसर लेके आई है। मेरे नौजवान साथियों, 16 जनवरी को भारत सरकार startup India, stand up India उसका पूरा एक्शन प्लान लॉन्च करने वाली है। कैसे होगा, क्या होगा, क्यों होगा, एक खाका आपके सामने प्रस्तुत किया जाएगा। और इस कार्यक्रम में देश भर की IIT, IIM, central universities, NITs, जहाँजहाँ युवा पीढ़ी है, उन सबको लाइव कनेक्टिविटी के द्वारा इस कार्यक्रम में जोड़ा जाएगा। स्टार्टअप के संबंध में हमारे यहाँ एक सोच बंधी बंधाई बन गई है, जैसे डिजिटल वर्ल्ड हो या IT profession हो, ये स्टार्टअप उन्हीं के लिए है। जी नहीं, हमें तो उसको भारत की आवश्यकताओं के अनुसार बदलाव लाना है। गरीब व्यक्ति कहीं मज़दूरी करता है, उसको शारीरिक श्रम पड़ता है, लेकिन लेकिन नौजवान इनोवेशन के द्वारा एक ऐसी चीज़ बना दे कि गरीब को मज़दूरी में थोड़ी सुविधा हो जाए। मैं इसको भी स्टार्टअप मानता हूँ। मैं बैंक को कहूँगा कि ऐसे नौजवान को मदद करो। मैं उसको भी कहूँगा कि तुम हिम्मत से आगे बढ़ो, मार्केट मिल जाएगा। उसी प्रकार से क्या हमारे युवा पीढ़ी की बुद्धि संपदा कुछ ही शहरों में सीमित है क्या? ये सोच गलत है। हिंदुस्तान के हर कोने में नौजवानों के पास प्रतिभा है, उन्हें अवसर चाहिए। ये startup India, stand up India कुछ शहरों में सीमित नहीं रहना चाहिए, हिंदुस्तान के हर कोने में फैलना चाहिए। और इसलिए मैं राज्य सरकारों से भी आग्रह कर रहा हूँ कि इस बात को हम आगे बढ़ाएँ। 16 जनवरी को मैं ज़रूर आप सबसे रूबरू होकर के विस्तार से इस विषय में बातचीत करूँगा और हर हमेश आपके सुझावों का स्वागत रहेगा।